वो सारा का सारा वोट, चाहे वो समाजवादी का हो, चाहे बहुजन का हो, चाहे कांग्रेस का हो, वो Aimim पार्टी को चला जाएगा।
बहुत से सुनिए, बहुत से धर, घर के भी बाहर रहे उसमें
मगर जब सुनिए उसी में, अरे सुन लीजिए, ये जो सब दलों को साथ में लेके चलने की बात कर रहे हैं, लेकिन जब मीडिया के बंधु ने पूछा Akhilesh yadav से कि ओवैसी साहब से गठबंधन क्यों नहीं, तो उनका जवाब था कि नहीं, इनसे नहीं। वजह क्या है, इनसे क्यों नहीं?
कहीं ना कहीं पे
बीजेपी की बी पार्टी है।
आप तमाम दल आप तमाम दलों से कर लेंगे। अरे बीजेपी की बी टीम तो राजभर भी थे।
हमारे असद साहब ने, हमारे कायद ने कहा है कि हम कांग्रेस और बीजेपी को छोड़ के किसी से भी अलायंस करने को तैयार हैं।
मुलायम सिंह यादव मुखिया के जो औलाद है, बेटा है, वो ये पसंद नहीं करता, क्योंकि उनके बाप ने कहा था कि हमारा जो लड़का है वो मुस्लिम विरोधी है, जो मुसलमान बेगुनाह जेल में बंद थे उनको आजाद कराने की बात इसी Akhilesh yadav ने करी थी।
तो गैर सियासी है, हमारे नहीं है भाई, हम गैर सियासी आदमी हैं।
ये उसी सम्मान की बात कर रहे हैं। ये सिर्फ अगर मान सम्मान देंगे तो अपनी बिरादरीवाद को सबसे पहले हावी रखेंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Social News, मैं आपके साथ मोहम्मद अकरम। मलिहाबाद में मैं मौजूद हूं। लगातार मैं आपको दिखा रहा हूं उत्तर प्रदेश का चुनाव। मलिहाबाद की खास बात यह है कि यहाँ का आम पूरे दुनिया भर में जाता है। ये तो थी आम की बात, अब करेंगे चुनाव की बात। चुनाव को लेकर लगातार Aimim पार्टी ये कह रही है कि सौ सीटों पर हम चुनाव लड़ेंगे, किंग मेकर का काम करेंगे। आज हमारे साथ यहाँ पे एमआईएम के जो समर्थक हैं वो मौजूद है, सपा के समर्थक मौजूद है। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं कि आजम खान, जिसको लेके एमआईएम और सम, Samajwadi party दोनों लड़ रहे हैं, उनके भी समर्थक हमारे साथ मौजूद है। तो सबसे पहले जाएंगे सपा की तरफ और उनसे बात करेंगे। आप इस बार वोट देना, आपने बताया था अभी Samajwadi party को, क्या वजह है Samajwadi party को वोट देने की?
भाई अगर Samajwadi party की तारीफें गिनाने चलें, और लिखने चलें तो इनकी स्याही और तारीफों के लिए दो चार साल चाहिए और इलेक्शन बीत जाएगा, फिर पाँच साल हो जाएंगे।
गिना दीजिए हाँ हाँ, बाप रे बाप, इतना ज्यादा तारीफ आपके।
तब तक पूरी बाइट भी खत्म हो जाएगी।
चलिए ठीक है, गिना दीजिए आपने क्या क्या किया है।
भाई देखिए, हमें सम्मान मिला। बीस साल पहले हमारे साथ जो होता था, हमारे खेतों पे, हमारी लाशों पे गोभी बो दी गई।
हाँ।
मलियाना, हाशिमपुरा, मुरादाबाद, एक जगह से लेके चलें, कलेजा फट जाएगा, चुप रहे तो मुंह से कलेजा निकल पड़े और बोल दें तो आग से खून का चश्मा उबल पड़े। गुजरात में जब नरसंहार हो रहा था तब यही कांग्रेस ने वो फाउंडेशन, उसने राजीव गांधी फाउंडेशन, उसने बेस्ट मुख्यमंत्री का अवार्ड मोदी जी को दिया।
लेकिन हाँ, मैं ये भी जानना चाहूंगा, Samajwadi party के परिवार के लोग बीजेपी में जा रहे हैं।
तो हमारे हमारे कलेजे सब दलों से हमारे हमारे कलेजे सब दलों से फटे हुए थे। हम अट्ठासी से Samajwadi party में, हम तो गैर सियासी हैं, हम लोग कौम जो हमारी है वो गैर, हम सियासी नहीं हैं, हमने सियासत पे नफ्स को जानते हैं।
हाँ,
हम अट्ठासी से मुलायम सिंह यादव के साथ हैं।
स्टेज, अच्छा, आज का जो वक्त है, आज के वक्त में स्टेज से उतारा जा रहा है मुसलमानों को। आज के वक्त में Samajwadi party के घर के लोग बीजेपी में जाते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो बहुत बदलाव देखने को मिला है ना।
थोड़ा सा हम अगर कहिए तो पीछे चले जाएं, नब्बे के दशक में एक लड़ाई हुई थी मंडल और कमंडल की।
हाँ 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 आप जाइए। हाँ हाँ हाँ,
जो कमंडल के साथ हैं वो उधर हैं और जो मंडल के साथ हैं वो उधर इधर उधर हैं। जो जिसको जाना है मंडल कमंडल में वो उधर जा रहा है, समझ रहे हैं। इस वक्त जंग जो हुई है वो आत्मसम्मान की जंग है, नाते नारे और नीति की है।
अच्छा, आत्मसम्मान की जगह
किसका नारा, किसकी नीति, किसकी नियत, इस पे इलेक्शन हो रहा है। कौन हमारा सोशल जस्टिस है, सम, सब दलों का सम्मान करता है, हम लोग उसके साथ जा रहे हैं, समझ रहे हैं।
मैं आता हूँ आपसे जवाब ले लूँ आपका।
सुन लीजिए, जवाब बाद में ले लीजिएगा, हम बहुत देर ये बोलते हैं।
नहीं मैं ले लूँ, नहीं मैं ले लूँ।
ले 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 नहीं, हम क्यों बोलेंगे जवाब, सवाल
आप सम्मान की
हम मंडल,
जवाब
जंग में
अरे मंडल,
लेने तो मंडल कमंडल पे दे रहा है।
आप रुकिए, आप सम, आप सम्मान की जंग में आप किस तरफ जाएंगे?
हाँ मंडल कमंडल पे
इन्होंने बोला अभी आत्मसम्मान की जंग है।
देखिए जो जो भाई जैसे इन्हीं ने कहा कि हम सन बयासी से लेकर मान सम्मान की बात, तो बयासी से लेकर सम्मान और मान के ही लिए हम भी वोट देते चले आए थे इसी Samajwadi party को, इसी का झंडा हमने भी ढोया, इसकी दरी हमने भी बिछाई थी।
हाँ
लेकिन जब हमें लगा कि सम्मान यहाँ मिलने वाला नहीं, और तो इसलिए हमने एक जो अभी तक हमारे पास ऑप्शन नहीं था उत्तर प्रदेश के अंदर, क्योंकि हमारे पास जब कोई विकल्प नहीं था तो हमारी मजबूरी थी। हम बहुत पहले समझ गए थे कि ये जो है हमें कहीं के ऊपर मान सम्मान नहीं देंगे, ये सिर्फ अगर मान सम्मान देंगे तो अपनी बिरादरीवाद को सबसे पहले हावी रखेंगे। ये जो डराते हैं वहाँ कौन से गुजरात के दंगे से, ये भूल जाते हैं कि तेरह में मुजफ्फरनगर में भी एक दंगा हुआ था जो उस गोधरा वो वो गुजरात के दंगे को पीछे छोड़ गया। पचास हजार मुसलमान जो इनका वोटर था, जिसको इन्हें तोहफा देना था अपनी सरकार में, जिससे जिसको ये वादा करके लाए थे कि हम अट्ठारह परसेंट रिजर्वेशन देंगे, जो मुसलमान बेगुनाह जेल में बंद थे उनको आज़ाद कराने की बात इसी Akhilesh yadav ने करी थी। ये उसी सम्मान की बात कर रहे हैं कि जब वहाँ का दंगा हुआ और वहाँ की बीस बीस पच्चीस पच्चीस महिलाएं हमला हो गई और माँ बेटी के सामने और बेटी का माँ के सामने बलात्कार किया गया, और इस ठिठुरती हुई ठंडक में मासूम बच्चों ने सिसकते हुए गोदों में जब आखिरी सांसें ले ली, हमें वो दिन याद वो भी दिन याद आता है और जो याद गुजरात का आता है। अगर आप गुजरात के आइडियल को बता रहे हैं तो हम मुजफ्फरनगर के आइडियल को भी बताएंगे। हमें शिकायत सभी से है, क्योंकि हमें आज़ादी के बाद से अगर ठका है तो इन्हीं सेकुलर पार्टियों ने। भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में ज़्यादा दिन नहीं रही है, हमेशा यही रहे।
लेकिन आप आप मैं, मैं ये,
चार बार मुख्यमंत्री इनके बने, चार बार बहन मायावती बनी।
लेकिन आप लोग जा तो रहे थे ना, कोशिश तो कर रहे थे कि गठबंधन हो जाए, लेकिन नहीं हुआ। उसके बाद आप लोग कहीं और जाने जाते।
हम एक गठबंधन लेके आए थे कि एक एक इस मंच लेके आए थे, भागीदारी संकल्प मोर्चा बना के आए थे।
अगर आप चले जाते, गठबंधन हो जाता तो समाजवादी नहीं कह, वो तो कह रहे ना ओवैसी साहब कि हमें कोशिश की, हमने कोशिश की गठबंधन के लिए।
चले क्यों जाते हम जब आपको आना था, चले क्यों जाते? हमने एक असद ओवैसी साहब ने सिर्फ एक बात की थी कि भारतीय जनता पार्टी को अब तक की तुम आज़ादी के बाद से नहीं रोक पाए, अगर अब कोई रोक पाएगा तो वो मेरा मंच है, उसी मंच को लेके आए थे। मगर इनके जो मुलायम सिंह यादव मुखिया के जो औलाद है, बेटा है, वो ये पसंद नहीं करता, क्योंकि उनके बाप ने कहा था कि हमारा जो लड़का है वो मुस्लिम विरोधी है।
हम तो गैर सियासी हैं, हमारा नहीं है भाई, हम गैर सियासी आदमी हैं।
क्योंकि एक यहाँ पे डी I जी जब आने वाले तो उनका विरोध मुल्ला मुलायम इसलिए बोला जाता था कि वो मुलायम सिंह यादव थे और उनके उनके दौर में ये जो सियासत इस दौर में हो रही है Akhilesh yadav की, ये मुस्लिम विरोधी है।
उनको मुल्ला मुलायम बोला जाता है, उनको कहा जाता है,
खुल्लाम खुल्ला हम तो कह रहे हैं मुस्लिम विरोधी है। मुसलमान अगर मुलायम सिंह यादव से जुड़ा था, इनसे भाग रहा है, क्यों भाग रहा है? बारह के बाद से बताइए भरपूर मुसलमानों ने वोट दिया, लेकिन आप सत्रह का चुनाव हार गए, आप उन्नीस का चुनाव हार गए और ये बाईस का चुनाव आप कितनी बड़ी आपको लहर दिख रही है।
वो तो कह रहे थे मोदी लहर थी, इस वजह से दो हज़ार सत्रह में Samajwadi party हारी, मोदी के वजह से सबने वोट दे दिया।
तो अब की भी किसी की वजह से दे दे, क्या वो इसी की वजह से वोट दे देगा?
ओवैसी साहब तो लगातार सौ सीटों पर लड़ रहे हैं, लेकिन किंग मेकर का काम किसके लिए करेंगे?
किंग मेकर का अपने लिए करेंगे, वो अपनी पार्टी बना के आए हैं। पैसे का इल्ज़ाम तो तुम लगा रहे हो, दुनिया को हकीकत का पता कुछ भी नहीं, इल्ज़ाम हज़ारों है, खता कुछ भी नहीं। आप यही इल्ज़ाम दूसरी पार्टियों पर नहीं लगा सकते हैं। आप किसी भी मुस्लिम बहुल इलाके में चले जाइए, आपकी Samajwadi party हो या बहुजन समाज पार्टी हो, चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो, जितनी भी सेकुलर पार्टी का चोला ओढ़े बैठी है, वो सब सीटों पे मुसलमान को लड़ा रहे हैं। अगर आप इतने बड़े हितैषी हैं तो वहां से क्यों लड़ा रहे हैं मुसलमान को? इसलिए लड़ा रहे हैं कि वो हार के भारतीय जनता पार्टी का जो हिंदू खड़ा हुआ है वो जीत जाए। आपने सत्रह में भी यही किया, आपने बारह में भी यही किया। अगर एक बार हमारे बैरिस्टर की बात, बिल्कुल पूरे उत्तर प्रदेश में बदलाव होगा, क्योंकि इनकी जो सोच थी कि हर जगह पे मुस्लिम सीट के ऊपर मुस्लिम खड़ा कर दो और मुसलमान बढ़ जाता था, लेकिन अब एक कयादत आई है उत्तर प्रदेश के अंदर, एक आवाज़ को लोगों ने लोग सुन रहे हैं दिलचस्पी के साथ में, वो ख़त्म होने जा रहा है।
इस बार लग रहा है कुछ बदलाव देखने को मिलेगा।
बाईस में अब उनके पास विकल्प है, वो सारा का सारा वोट, चाहे वो समाजवादी का हो, चाहे बहुजन का हो, चाहे कांग्रेस का हो, वो एम I am party को चला जाएगा और भारतीय जनता पार्टी से मुकाबला सीधे सीधे हमारी पार्टी का होगा।
मैं आऊंगा आपके पास। अभी समाजवादी की भी Samajwadi party की तरफ से ये बोला जा रहा है कि हम चार सौ के आसपास जो है सीटें इस बार जीत के लाएंगे, क्या कहना चाहेंगे आप?
सर ये कह रहे हैं कि चार सौ से प्लस इनकी आ रही हैं, किसी की तीन सौ प्लस आ रही हैं, तो क्या सात सौ चीजें हो गई हैं? असल में कॉन्स्टिट्यूशन जब लिखा गया तो उस वक्त एक टैक्स बहुत जरूरी लगना था, टंग टैक्स, जबान पे टैक्स, वो लगता था तो ये बातें ना होती। सर ये सब बोगस बातें हैं, कोई ना चार सौ पर जा रहा है ना तीन सौ पार जा रहा है। आप देखिएगा हंग गवर्नमेंट बनेगी यहाँ पे और इंशाल्लाह इसमें असदुद्दीन सर ये बने यहाँ पे बनेगी कोalition गवर्नमेंट।
क्या लग रहा है किसकी गवर्नमेंट बनेगी?
अब ये देखना है कि असद साहब यहाँ पे
देखिए असद साहब ने साफ कर दिया, हम समंदर का दो कोना है, अगर बीजेपी एक कोना है हम दूसरा कोना है, कभी साथ में नहीं आ सकते।
जी
बीजेपी के जो वोटर्स है वो एक तरफ है, लेकिन Samajwadi party में, एमआईएम पार्टी में चंद्रशेखर भी आ गए, तो ऐसे में वोट कटते हुए दिखाई देंगे और फायदा जो होगा वो बीजेपी को पहुंचेगा।
ठीक है, हमारे असद साहब ने, हमारे कायद ने कहा है कि हम कांग्रेस और बीजेपी को छोड़ के किसी से भी अलायंस करने को तैयार हैं। ये बात उनकी बिगिनिंग से बात चल रही है, लेकिन ये लोग क्या, इन्होंने उसको उनको उसको उनको निगलेक्ट किया, कभी उनको एक प्लेटफॉर्म पर नहीं आने दिया। अब हमारे चार सौ ये मोर्चा हमारा बना है, ये चार सौ तीन सीटों पर खड़ा हो रहा है। गॉड विलिंग आप देखिएगा ड्रामेटिक बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट आएंगे और ये लोग यही लोग जो आज जो बाइकआउट कर रहे थे, ये कल घुटनों के बल हमसे हाथ जोड़ के भी असद साहब से हंड्रेड परसेंट होगा, take my words, hundred percent Bihar वाला होगा।
क्या बिहार वाला हाल फिर से होगा?
उससे जो क्या नाम है लल्लू के बेटे रो रहे थे ना, उससे बुरी तरह से अखिलेश राजी अखिलेश रोएंगे।
मैं आऊंगा, बिहार वाला हाल फिर से होगा बताया जा रहा है Aimim party की तरफ।
भाई
भाई मुंगेरी लाल के सपने हैं, लोग देख रहे हैं।
वो देख रहे हैं
बिहार में भी क्या हुआ था, क्या कोई लालू का बेटा चला गया था जब सरकारी वहाँ बीजेपी और उन्हीं ने बना ली, हराने आए थे, हार गए, यहाँ भी
नहीं गए थे लेकिन हार भी तो गए ना।
बीस सीटों पे,
हराने आए हैं।
तो मान क्यों नहीं जाते Samajwadi party?
भाई मान लीजिए पचहत्तर हजार मुसलमान है यहाँ पे, पचहत्तर हजार में सब मिल जाएगा इनको, अगर मगर नहीं।
हम्म नहीं, अगर अगर आपको हार का डर है तो आप क्यों नहीं जा रहे हैं?
सुनिए तो मेरी बात, पचहत्तर हजार, अभी हम उस पर भी आएंगे अगर ये बोलने देंगे।
हम वो खामोश हैं, आज बोलो तुम्हारा
बोलने दे रहे हो।
पचहत्तर हजार मुसलमान है, पचहत्तर हजार में कितना मिल जाएगा और कितना पड़ता है वोट मुसलमान, क्या सब मिल जाएगा?
दिन है।
जब हमने कहा था, हमारा तो अभी भी ऐलान है तमाम दलों से कि फ़िरका परस्त ताकतों को रोकने के लिए एक मंच बनाओ, एक मुहाज बनाओ, और भारतीय जनता पार्टी विश्व सुनो तो यार, फिर बोलने लगे विश्व हिंदू परिषद और भारतीय जनता पार्टी आर एस एस की विचारधारा को रोका जाए, तो बहुत से दल भाग गए, बहुत से,
मगर जब मीडिया ने कहा, मगर
अच्छा, क्या कह रहे हैं?
सुनिए, बहुत से
जब सुनिए उसी में,
मैं मैं मैं
धर, घर के भी भाग
अरे सुन लीजिए, ये जो सब
नहीं, क्या कहना चाहते हैं?
रहे हैं उसमें
हाँ,
दलों को साथ में लेके चलने की बात कर रहे हैं, लेकिन जब मीडिया के बंधु ने पूछा Akhilesh yadav से कि ओवैसी साहब से गठबंधन क्यों नहीं, तो उनका जवाब था कि नहीं, इनसे नहीं। वजह क्या है,
कहीं ना कहीं
कह रहे हैं
इनसे क्यों नहीं?
से।
बीजेपी की बी पार्टी है।
आप तमाम दल आप तमाम दलों से कर लेंगे। अरे बीजेपी की बी टीम तो राजभर भी थे, बीजेपी से तो आए थे, बीजेपी के थे, तो क्यों आपने ले लिया? अभी स्वामी प्रसाद मौर्य आए हैं। मानसिकता देखिए, ऐसी मानसिकता के लोग आप अपनी पार्टी में भर रहे हैं और उसके बाद आप हिंदू भारतीय जनता पार्टी से लड़ें।
वो कह रहे हैं कि
सुने।
आज आज ये हो गई है नौबत कि कौन बीजेपी का है और कौन Samajwadi party का, कोई नहीं बता सकता।
सुनिए।
घर की बहू बेटियां आज आपकी निकल के जा रही हैं, बीजेपी ज्वाइन कर रही हैं, और बीजेपी के लोग सीधे सीधे आपके घर में उस तरह आ रहे हैं जैसे एक परिवार है। जैसे यहाँ होता है हम लोगों के घर में कोई जो सीधे सीधे एंट्री करता है वो कह, कहता है घर का मेंबर, ऐसे घर का मेंबर। तो इसी तरह से Samajwadi party और बीजेपी पार्टी इस वक्त है, इनका चेहरा आईना हो गया है। ये ज्यादा लंबी रेस के घोड़े नहीं है।
फिलहाल आपने सुना हमारे साथ कई लोग मौजूद थे जो लगातार उत्तर प्रदेश के कई मुद्दे पे हमसे बात कर रहे थे। अब देखने वाली बात ये होगी कि क्या सच में उत्तर प्रदेश में, जैसा कि एमआईएम कह रही है कि इस बार हम किंग मेकर का काम करेंगे, क्या कर पाएगी? फिलहाल समाजवादी ये कह रही है कि इस बार हम आ रहे हैं। तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएगा आपको क्या लगता है उत्तर प्रदेश में इस बार किसकी सरकार आएगी और क्यों आएगी। आपका कमेंट हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। नमस्कार। चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।